पीना तकिया सोने के लाफ नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल प्रद्भा वीडियोज में आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यदि आप पीलो का प्रयोग नहीं भी करते हैं तो भी यह किस तरह आपके लिए लाफकारी होता है इस वीडियो के माधियम से दोस्तों हम आपको पूरी जानकारी देंगे तो कहिए जाएएगा नहीं वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों अकसर आपने देखा होगा कि हम अपने सोने के लिए कमफर्ट का बेहत ध्यान रखते हैं लगजरी बैट लगजरी तकिया या ऐसे पीलो जिस जो आपके लिए बेहत आराम दायब हो लेकिन कई बार हमें ऐसा भी पल देखना पड़ता है जब हमारे पास पीलो नहीं होती है तो क्या आप समझते हैं कि यदि हम बीना पीलो लगाए भी सोएं तो यहाँ आपके लिए लाप कर सकता है दूसर सुनने में थोड़ा अटपटा लगेगा लेकिन यहाँ आपके लिए बेहत लापकारी कई बार पीलो का प्रयोग ना करना भी आपके स्वास्त के दिरश्ट मोर से बेहत लापका है मिना तक्या सोने से आपके कमर का पश्चर बिल्कु सीधा रहता है जिससे आपके कमर का दर्द बहुत जल्दी ठीक हो जाता है यदि आपके कमर में दर्द हो तो आप बिस्तर पर एकदम सीधे ले जाए और उस समय तक्या का प्रयोग ना करें आपक यह आपके लिए बेहत लाबकारी होगा तकीये में दिन भर के धूल मिट्टी और बैक्टिरिया कड़ी होते हैं ऐसे में कई बार चैरे के एकने पिंपल्स का कारण भी होती है आप की ये तकीया क्योंकि हमारा चैरा बहुत सेस्टी होता है इसकी इसकी होती है बेहत नाज़र ऐसे में तकीये से जब भी आपका चैरा टच करता है आपके चैरे पर भी पिंपल्स हो जाते हैं दोस्तों बिना तकीया लगाए सोने से बाडी में ब्रश शर्कुलेशन भी बेहत अच्छे से रहता है ये आपके शरीर के सभी अंगों में सुचारू रूप से रक्त का संच करता है सीरदर्द की समस्या होने पर भी आप सीधे सर के बस सो जाएं और तकीये का प्रयोग न करें यह आपके सर के दर्द को बहुत जल्दी ठीक करेगा कई बार गलत फैब्रिक का तक्या यूज करना भी हमारे लिए बेहत दिक्कत का कारे करता है ऐसे में भी आपके या आपके बॉड़ी के पेन को भी कम करता है तो दोस्तों आज हमने जाना कि बिना तकीया के भी सोने से होते हैं बेहत लाप अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जैहिंद जैभारत